आगरा से इस वक्त ही बड़ी खबर मिल रही है जहाँ पर ताश महल पर आत्मदाहा की चेताबनी तो आत्मदाहा करने का किसानों ने ऐलान किया है 24 फरवरी को आगरा आएंगे राश्टरपती ट्रंप अमेरिकी राश्टरपती के सामने आत्मदाहा करने का ऐलान किसानों की तो नहिरों में पानी नहीं आने और बुश्ली कम मिलने से परिशान है किसान और अब 24 परवरी को आग्रा राश्ट्रुपती प्रम पा रहर हैं अमेरिकी राश्ट्रुपती और उससे पहले किसानों की तरब से ये पढ़ा एलान आत्म दहा को लेकर किया गया है तो अमेरिकी राश्ट्रुपति के सामने आत्म दहा करने का एलान किसानों ने किया है आपको बता दे कि वारत दौरे पर अमेरिकी राश्ट्रुपति आ रहे हैं और 24 परवरी को जहां वो ताज महल का दीदार करेंगे और उससे पहले किसानों बी फोन लाइन पर जुड़ गए हैं शिव ताज महल पर आत्मदा की चेताबने किसानों की तरफ से बड़ा एलान प्रम के ताज महल दीदार से पहले बिल्कुल किसान के अगर बात करना तो किसान पहले से बहुत परीशान है क्योंकि इस समय किसानों की पकी फफल खड़ी हुई है गाये उनकी फफल को नुक्सान पहुचा रहा है और लगातार प्रसासन से मांग कर रहें कि इससे अंकुस लगा जाए गायों को गोसाला और चांच में दोसी भी साबित हो चकें लेकिन उन पर आज तक कारवाई नहीं की गई है इनी तमाम बातों को लेकर किसान परिशान है कल आगरा के सीडियो ऑपिस में मासिक बैटे कुई ती इसमें किसान एकतितू है और किसानों ने अपनी मांगें रखी कि 24 तारीक तक इ वीडियो को ग्यापन भी दिया है फिलाल प्रशासन इस पर बातशीत कर रहा है और बातशीत करने के बाद पूरी किसानों की समझ्याओं का हल निकाला जाएगा बिलकुल जिब लगातार किसान अपनी मांगों के जर्ये चेताने की कोशिश सरकार को वक्त वक्त पर करते रह और इसी के चलते किसानों ने एलान किया है कि इस समय प्रशासन तैयारें में जोर सोर से लगा हुआ है और किसान एक अलग एलान कर रहे हैं किसान परिशान है तो प्रशासन भी इस बात पर अमल कर रहा है बैशक कर रहा है और बैशक में जरूर इसकाहल निकाला जाएगा लेकिन किसानों की अगर बात करें तो किसान पूरी तर से उग रहें, उनका साथ तोर्ष कहना है कि 24 तारीक तक अगर हमारी मांगे नहीं माने जाती हैं, तो वो आत्मना जरूर करेगी. चाहिए शेफ लाज शुक्रिया जुड़ने के लिए जानकारी देने के लिए.